हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं हरीश यादव स्वागत करता हूं आज आपका कंप्यूटर की क्लास में। अब मैं कंप्यूटर क्लास में क्यों आया हूं तो मैं आपको बता देता हूं कि अभी मैं चार पाँच दिन से आपकी इस क्लास को मैं देख रहा हूं, इसका फीडबैक देख रहा हूं। फीडबैक तो आप दे भी नहीं रहे हो, तो इसमें क्या हो रहा है, इसका एनालिसिस देख रहा हूं, इसमें आपने क्या है, व्यूज कम आ रहे हैं। क्यों भाई, क्लास में कमी है या फिर ये आपको देखने की रुचि नहीं है, या फिर आपको कंप्यूटर ऑलरेडी आता है, या फिर आप कंप्यूटर को मतलब ज़्यादा हल्के में ले रहे हो। मतलब रीजन क्या है, आखिर करना क्या चाहते हो भाई? आपको यदि नहीं पढ़ना है तो हम कंप्यूटर क्लास फिर बंद कर दें। हाँ, आप हमें कुछ बताओगे तभी तो पता चलेगा ना, कंटेंट में दम नहीं है। अब कई लोगों का डाउट क्या है कि मैं जैसे कि थ्योरी क्लास लेते हैं, ट्यूशन क्लास ले रहा हूँ सुबह से रात को, और अभी कंप्यूटर कैसे होती है, थ्योरी की क्लास होती है। तो मेरे वाले में डाउट ये आता है कि आप सर टॉपिक वाइज करवाओ, थ्योरी करवाओ, इनके में फिर थ्योरी लगवाई तो फिर बोल रहे हैं कि आप टॉपिक वाइज क्वेश्चन करवाओ। तो जो बताओ कमी कहाँ है, कमेंट नहीं कर रहे आप। यदि आप कुछ भी रिस्पॉन्स नहीं मिला तो फिर सोमवार से क्लासें बंद हो जाएंगे आपकी। तो आज क्या करना है आपको, ये क्लास पूरी होने के बाद में आपको इस क्लास के नीचे कमेंट करना है। आपको रोज शाम को चार बजे मैम की क्लास आती है, हमने लाइव क्लास भी लगवाई थी मैम की, लेकिन बट आप उसमें आए नहीं भाई, है ना। तो आए नहीं तो क्या करें फिर हम हम इस क्लास को फटाफट मैम यानी लगभग आधे घंटे के अंदर पूरे टॉपिक के साथ में आपको समझा रहे हैं, आपको ज़्यादा टाइम वेस्ट भी नहीं करेंगे। दो गुना की स्पीड में आप आराम से उसको पढ़ सकते हो। तो आपको क्या करना है, आज मैम के अभी जो क्लास होने वाले हैं, मैम आ चुके हैं, मैम की क्लास आपको लेनी है कंटिन्यू। और उसके बाद में अभी मेरे को कमेंट इसी चलती क्लास के अंदर आप कमेंट करके बता दो कि कहाँ दिक्कत आ रही है, आखिर तो आपको प्रॉब्लम कहाँ आ रही है, कंप्यूटर समझने में क्या दिक्कत आ रही है, इसके मतलब क्वेश्चन वाइज लेके आना चाहिए या हमें जो चल रही है उसमें क्या सुधार करना है, तो वो चीज़ें आपको बतानी है तभी तो पता चलेगा ना। और कंप्यूटर का बहुत बड़ा रोल होने वाला है, इसको हल्के में मत लीजिए आप। इस कंप्यूटर की वजह से आपका सिलेक्शन रुक सकता है। तो क्या करना है भाई, कंप्यूटर को मजबूत बनाना है। और मजबूत बनाने के लिए अभी आपकी वैकेंसी थोड़ा लेट है, मानता हूं इस बात को मैं, लेकिन अभी से तैयारी करोगे तभी तो होगा ना। सारी चीजें आप एक साथ तैयारी थोड़ा ना कर पाओगे। तो आपको क्या करना है, क्लास को अभी से आपको कंटिन्यू रखना है। मैंने अभी से आपकी क्लास लगवाई है तो फिर क्यों नहीं ले रहे हो आप? अभी यदि आपका कुछ रिस्पॉन्स ना मिला इस क्लास के ऊपर तो फिर मैं बंद करवा दूंगा, ठीक है। मैंने आपकी क्लास में देखा हूँ, शुरुआत की जो मैम की क्लास है तीन से चार, उसमें आपने अच्छा रिस्पॉन्स दिया, अच्छे लोग पढ़ रहे हो, लेकिन वहां से फिर डाउन आते जा रहे हो। तो ठीक है, अब इस क्लास को अपन कंटिन्यू करते हैं। चलिए मैम आ जाइए और आज देख लेते हैं, फिर उसके बाद में सोमवार से आपकी क्लासें का आगे का शेड्यूल बता देंगे आपको क्या रहने वाला है, कैसे आपके टॉपिक्स होंगे, ठीक है। मैम को मैं करता हूँ आपकी क्लास।
नमस्कार साथियों, मैं मोनिका झाझड़िया। वैसे तो सर ने आपका welcome कर दिया है आज मेरे चैनल पर, पर मेरी तरफ से भी आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज सर ने आपको काफ़ी कुछ सुना दिया है, वैसे ही मेरे को भी सुनने को मिला है। देखो बात सर की भी गलत नहीं है, सर मतलब इतनी मेहनत करते हैं आप लोगों के लिए, इतना कुछ अरेंजमेंट किया है। और भाई आप लोगों से ऐसे तो कहा ही नहीं कि भाई आप फीस जमा कराओ और क्लास लो, फ्री में क्लास दे रहे हो उसके बाद में भी आप रेस्पॉन्स नहीं दे रहे हो तो गुस्सा आना जायज़ सी बात है। देखो है ना, शुरू शुरू की क्लासों में मतलब एकदम अच्छे से रेस्पॉन्स आ रहे थे, एक बार ऐसे लग रहा था कि हाँ भाई अपना कंटेंट अच्छा चल रहा है, बच्चों को अच्छा लग रहा है और है ना हम कुछ अच्छा कर रहे हैं बच्चों के लिए, फ्री में कर रहे हैं। उसके बाद में धीरे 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 या तो मतलब ऐसे लगा होगा आपको कि भाई है ना पेड कोर्स होते हैं उनमें ज़्यादा पढ़ाते हैं, या फिर आप लोगों में कॉन्फिडेंस ज़्यादा आ गया कि भाई हाँ हम लोग ऐसे ही कर लेंगे कंप्यूटर को, तो दस नंबर का, दस नंबर का ही तो आता है, ऐसे ही कर लेंगे, है ना। या फिर भाई ऐसे हो गया होगा कि कंप्यूटर पढ़ना ही नहीं है, ऐसा कुछ आया होगा माइंड में, तभी आप लोगों ने अभी क्लास लेना बंद कर दिया। मैंने हर क्लास में एक बात बोली है कि भाई कहीं कमी रहती है आप मेरे को बताओ, ऐसे तो मेरे को कैसे पता चलेगा भाई आपकी प्रॉब्लम्स है, वो तो आप ही बता सकते हो कि भाई हमें यहाँ प्रॉब्लम आ रही है, कंटेंट में कोई दिक्कत आ रही है, या फिर मैं पढ़ा रही हूँ उसमें कोई दिक्कत आ रही है, एक्सप्लेन सही नहीं हो रहा, जो भी प्रॉब्लम है भाई कमेंट करके बताओ, उससे पता भी चले। कुछ बताते हो नहीं, ऐसे कैसे पता चलेगा। तो सर ने जैसे कि बोला है आज, सर ने क्या है, हमारे पास पर्सनल मैसेज आए थे कुछ, तो उनमें ये था कि मैम आप है ना कंप्यूटर के क्वेश्चन लेके आओ टॉपिक वाइज, मतलब एक्सप्लेन करना रहने दो, आप क्वेश्चन बैंक लेके आ जाओ टॉपिक वाइज। जैसे अपना इंट्रोडक्शन ऑफ कंप्यूटर था तो उससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस आए हैं वो लेके आ जाओ, ऐसे ऐसे कमेंट वो मैसेज आ रहे थे। तो फिर हम लोगों ने ऐसे सोचा कि भाई एक बार बच्चों से भी पूछ लें कि कमेंट करके बता दो भाई आपको कैसे कंटेंट लेना है, जैसे थ्योरी चल रही है उसके बाद में क्वेश्चन करवा रही हूँ वो सही है, या फिर मैं क्वेश्चन ही करवा दूँ, थ्योरी की ज़रूरत नहीं है। क्योंकि देखो क्वेश्चन करवाना है तो मेरा भी काम आसान हो जाएगा, है ना, मेरे को इतना मतलब महाभारत वो नहीं करना पड़ेगा कि भाई हाँ आप बच्चों को प्रोवाइड करवाना है, कुछ अच्छा तरीका तैयार करो, आपके लिए ट्रिक्स तैयार करो, है ना। क्योंकि मेरे को तो फिर क्वेश्चन लगवाने कि भाई हाँ ये पिछले साल क्वेश्चन आया था, इसका आंसर ये है, ऐसे होगा ऐसे नहीं होगा, है ना। या फिर उनके बारे में थोड़ा बहुत बता दूं, या फिर जैसे अब चल रहा है कि पहले मैं आपको कॉन्सेप्ट करवा रही हूँ उसके बाद में क्वेश्चन बैंक करवा रही हूँ, ऐसे खींच लूँ काम। देखो क्वेश्चन बैंक करवाना है सिर्फ तो ज़्यादा क्लासें भी नहीं लगेंगी, ऐसे लगेंगे तो भाई क्लासें तो देखो लगेंगी, काफ़ी क्लासें लगेंगी ऐसे तो।
अब आप लोग डिसाइड कर लो कि भाई कैसे पढ़ना है और कमेंट करके बता देना आज की क्लास में कि भाई आपको ऐसे मज़ा आ रहा है और आपको नहीं आ रहा, आपको ऐसे लग रहा है कि भाई नहीं मज़े वाली बात ही नहीं है क्लास में या फिर नहीं पढ़ना है हमें, तो वैसे बता देना भाई हम फालतू में टाइम वेस्ट क्यों तो मैं मेरा करूँ, मैं मेरी पढ़ाई में से बीच में आपको टाइम दे रही हूँ। और आपको पता है अगर एक क्लास देने के लिए उससे पहले हमें खुद को भी प्रिपेयर होना पड़ता है कि भाई हाँ कहीं मतलब कितना भी दस साल का भी एक्सपीरियंस हो ना टीचर को, वो भी एक बार क्लास में आने से पहले सारी चीज़ें रिवाइज करता है ना, तो उसमें टाइम वेस्ट करना पड़ता है। तो वो क्यों करता है? वो आप लोगों के लिए करता है। वही मैं कर रही हूँ, मैं मेरा टाइम मेरी मेरी पढ़ाई में से हटा के आप लोगों के लिए टाइम कंज्यूम कर रही हूँ, तो उसका मतलब ही नहीं निकल रहा। आप लोगों को लग रहा है कि भाई कोई मतलब ही नहीं है, तो क्या फिर मैं क्यों करूँ मेरा टाइम वेस्ट, मेरे भी एग्जाम सर पे है, मैं मेरी तैयारी कर लेती हूँ, आप लोगों के लिए क्यों करूँ मैं कुछ, है ना। तो वो आप कमेंट करके बता दीजिएगा कि भाई क्लास कंटिन्यू रखनी है या नहीं रखनी, और अगर रखनी है तो कैसे पढ़ाना है, मतलब क्या क्या पढ़ाना है, क्वेश्चन पढ़ाने हैं या थ्योरी पढ़ानी है। चलो बाकी का सर ने सुना दिया आप लोगों को, मैंने तो वैसे वो ही बोला है कि भाई जो सर ने बोला वो थोड़ा सा ध्यान से सुन लेना और वो कर देना, ठीक है। कल मैंने आपको एक चीज़ बोली थी कि भाई आप आज अपने चार टॉपिक कंप्लीट हो गए हैं तो अगली क्लास में क्वेश्चन बैंक लेके आऊँगी, ये बोला था मैंने, मुझे याद है। आप सोचोगे कि मैम ने तो टॉपिक का नाम डाल रखा है और कल ये बोला था कि क्वेश्चन करवाऊंगी। देखो मैं मानती हूँ और मैंने क्वेश्चंस भी तैयार कर लिए थे, लेकिन किसी कारण से हमारे जो टाइप टाइपिस्ट हैं वो नहीं थे आज, तो क्वेश्चन टाइप नहीं हो पाए थे। फिर वो जब आए तो सारे क्वेश्चन तैयार नहीं हो पाए, तो पंद्रह बीस क्वेश्चन लेके आने का कोई मतलब वाली बात नहीं थी। मैंने सोचा फिर एक क्लास अपन क्वेश्चन बैंक की रखे तो पचास प्लस क्वेश्चन तो रखे ही रखे, है ना, क्योंकि पंद्रह बीस क्वेश्चन में ऐसे वो ऐसे लगता है पंद्रह ही तो क्वेश्चन है और फिर फालतू में वो आधी घंटा भी निकल जाता है। तो मैंने यही सोचा था पचास क्वेश्चन लेके आऊँगी, लेकिन वो क्वेश्चन नहीं हो पाए, तो कोशिश करूँगी मंडे तक आपकी क्लास वो करवा दूँ मैं। मंडे को भी नहीं हुई तो अगले संडे को कर देंगे मैराथन, ऐसे कर लेंगे कि अगले संडे को मैराथन रख देंगे, या फिर मैं जब रखूँगी उससे पहले आपको इन्फॉर्म कर दूंगी कल क्वेश्चन बैंक रखेंगे, तो उसमें आपको मैं करवा दूंगी पचास से सौ क्वेश्चन जितने भी बनते हैं मेरे से वो बना दूंगी, ठीक है, जो प्रीवियस ईयर में आए हैं, ठीक है। तो इतना तो पता चल गया कि आज क्वेश्चन नहीं करवा रहे, आज टॉपिक ही होने वाला है, फिर से वो राम कहानी पढ़नी है, है ना। तो देखो आज का टॉपिक जैसे कि आपको पता है अपनी स्क्रीन पे लिखा हुआ है, Memory Of Computer के बारे में पढ़ेंगे, कंप्यूटर की मेमोरी पढ़ेंगे। चलो अब ये बताना है कि भाई मेमोरी होती क्या है, what is memory, memory क्या होती है, मेमोरी क्या है।
किसी भी टॉपिक को हम पढ़ते हैं तो हमारे दिमाग में पहले उस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन आता है, उस वर्ड से रिलेटेड आता है। आप रिप्रोडक्शन पढ़ते हो तो हमारे दिमाग में सबसे पहले यही आता है कि रिप्रोडक्शन मतलब क्या है, है ना। आप बॉडी पार्ट्स पढ़ते हो तो उसमें सबसे पहले यही आता है दिमाग में कि क्या बॉडी पार्ट्स पढ़ाना क्या चाहते हैं हमें इसमें, है ना। तो वही चीज़ है कि भाई Memory Of Computer है तो इसमें मेम-, मेमोरी का मतलब क्या है। तो देखिए कंप्यूटर में साथ साथ में लिख लीजिएगा, हर क्लास में बोलती हूँ मैं, नोट्स अलग से बनाने के लिए टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं है। हम्म, कंप्यूटर में स्टोर मतलब जो इकट्ठी की हुई इनपुट या फिर बोलें आपकी डेटा मेमोरी कहलाती है। ठीक है, किसी भी कंप्यूटर के अंदर अपन कुछ इनपुट देते हैं, ठीक है, उसके बाद में वो स्टोर हो जाती है वहां जाके। मतलब एक बोले तो अपन जैसे अपना मेमोरी कार्ड है उसके अंदर अपन ने कुछ गाने डाले, है ना, वो जाके वो उस कंप्यूटर पेन ड्राइव या अपना मेमोरी कार्ड है उसके अंदर स्टोर हो जाते हैं। तो वो जो स्टोर होते हैं, है ना, कब तक रहते हैं, जब तक अपन उनको डिलीट नहीं करते या फिर कोई मतलब एरर ना आ जाए तब तक उसमें वो स्टोर रहते हैं। तो वो स्टोर रहते हैं तो वो क्या है, उसका ब्रेन है, अपने दिमाग में कुछ मतलब अपन कुछ पढ़ रहे हैं, अभी मैं आपको पढ़ा रही हूँ या फिर अभी तक हमने आपको थोड़ा सा सुनाया है कि भैया आप लोग मतलब सपोर्ट नहीं कर रहे हो, ये सारी चीज़ें आपके दिमाग में बैठी, तो ये कहाँ बैठी, ये आपकी मेमोरी में गई है। जो आपका माइंड है, मस्तिष्क है, वो आपकी क्या है, मेमोरी है। उसी हिसाब से कंप्यूटर में अगर अपन कोई इनपुट देते हैं, कुछ डाटा प्रोवाइड करवाते हैं, वो एक जा-, जगह जाके स्टोर हो जाता है। वो स्टोर होता है, वो कहाँ होता है, वो जाके होता है मेमोरी में। और मेमोरी कहाँ होती है, आपकी हार्ड डिस्क में। कहाँ स्टोर होता है, हार्ड डिस्क में जाके आपका डाटा स्टोर हो जाता है। ठीक है, उसके बाद में हम बात करें कि भाई मेम-, मेमोरी होती है वो कैसे मापी कैसे जाती है, मतलब क्या यूनिट होती होगी मेमोरी की। तो हम बात करें मेमोरी यूनिट, तो अपने जैसे देखो अपन अ, अपनी मूवीज डाउनलोड करते हैं, ठीक है, उसके अलावा जैसे वो होती है कि डेढ़ जीबी की मूवी है, दो जीबी की मूवी है ना, ऐसे। तो ये क्या है, ये एक मेमोरी है उसकी, मतलब मेमोरी है उसकी, यूनिट है, इतना लेवल का उसमें स्टोर है, ठीक है। तो वो कौन कौन सी होती है आपकी, एग्जाम्पल दे दीजिए। जैसे आपकी बिट हो गई, बाइट हो गई, ठीक है। इसके अलावा जैसे मैंने बताया किलो बाइट हो जाती है आपकी, किलो बाइट हो जाती है, मेगा बाइट हो जाती है, ठीक है। तो ये सब आपकी क्या है, एक्सेट्रा कर लीजिएगा, और भी होती हैं, है ना। ये आपकी मेमोरी यूनिट हो जाती हैं। अब अगर हम बात करें मेमोरी यूनिट के बारे में और, तो आपके सामने एक क्वेश्चन रख दिया जाए कि भाई जो आपकी फोर बिट है, चार बिट है, वो किसके इक्वल है, ठीक है। आपको ये क्वेश्चन दे दिया कि आपकी चार बिट हैं वो किसके इक्वल हैं, या फिर कह दें आठ बिट हैं वो किसके इक्वल है। तो आपकी जो चार बिट है, चार बिट का मतलब है आपका एक निब्बल से, ये निब्बल भी आपकी यूनिट होती है। क्या होती है, यूनिट होती है, ठीक है। चार बिट का मतलब है एक निब्बल और आठ बिट का मतलब है आपका एक बाइट, ठीक है। आठ bit is equals to one byte, one byte means आपका एक कैरेक्टर। जैसे कि आप अपन कंप्यूटर में लिखते हैं ए, है ना, तो वो ए है, वो ए आठ बाइट, आठ बिट एक बाइट से बना हुआ होता है। एक ए है उसमें आठ जीरो जीरो वन वन ये सब मिलकर ए को बनाते हैं, ठीक है। अब हम बात करें इससे आगे, तो एक क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है, मैं लिखती हूँ, आप आंसर दीजिएगा। आपका वन जीरो टू फोर बाइट है वो किसके इक्वल है? वन जीरो टू फोर बाइट है वो किसके इक्वल है, ठीक है। उसके बाद में वन जीरो टू फोर किलोबाइट है वो किसके इक्वल है? बिल्कुल देखो अभी ये सब चीजें देख के समझ में तो आ रहा है कि आगे किलोबाइट लिखा है तो मैम पक्का आगे किलोबाइट आएगा। तो जो आपका 1024 है, मतलब 1024 बाइट होती हैं, ये मिलके आपका एक किलोबाइट बनाती हैं। क्या बनाती हैं? किलोबाइट बनाती हैं। ठीक है, 1024 किलोबाइट हैं वो मिलके क्या बनाती हैं आपकी 1024। देखो इनको याद करने का बताऊं क्या आपको, एक ट्रिक बताती हूँ या पहले लिखा दूं, लिख लो पहले। 1024 किलोबाइट हो गई, उसके बाद में केबी के बाद में आपका 1024 केबी है वो किसके इक्वल हो जाएगा? मेगाबाइट के, सॉरी एमबी। ठीक है, अब 1024 मेगाबाइट है, इसके आगे लिखें 1024 मेगाबाइट है वो किसके इक्वल हो जाएगा? आपके एक गीगाबाइट के। 1024 गीगाबाइट है वो किसके इक्वल हो जाएगा? एक टेराबाइट के। ठीक है, उसके बाद में अपन बात करें, इसके आगे लिख दूं, 1024 टेराबाइट है वो किसके इक्वल हो जाएगा? पेटाबाइट के, एक पेटाबाइट। 1024 पेटाबाइट है वो किसके इक्वल हो जाएगा आपके एक एक्साबाइट के। किसके? एक्साबाइट के। 1024 एक्साबाइट है वो आपका किसके इक्वल हो जाता है? एक जेटाबाइट के। ठीक है, और 1024 जेटाबाइट है वो किसके इक्वल हो जाएगा आपका? एक योटाबाइट के। ये कैसे याद रहा? अब इसकी हम ट्रिक की बात करेंगे। ठीक है, किसकी बात करेंगे? ट्रिक की। हम्म, अगर हम ट्रिक की बात करें तो ट्रिक आपकी रहेगी, ये लिख लीजिएगा साथ में क्योंकि इससे क्वेश्चंस आते हैं।
बन ठन के, बन ठन के में बी छोटा लेना है, एन भी छोटा लेना है। बन ठन के बीके बबलू कुमार या फिर बीके, आप में से आप किसी साथी का नाम याद रख लीजिएगा कि जो बबलू कुमार है वो बन ठन के, तो ऐसे याद रखना, बन ठन के बीके मांगता है, मांगता को कैसे याद रखोगे, एम जी टी, मांगता है क्या, पिज्जा। पिज्जा में वाई की जगह, ए की जगह वाई कर देना है, ठीक है। आपका जो बीके है या फिर बोले बंठन के बीके मांगता है, ये एम है भाई, क्योंकि मेरे को कई लोग बोलते हैं मैम आपका एम एच जैसा लगता है, एम है ये, मांगता है पिज्जा, है ना। तो छोटे बी से अपन क्या लिखेंगे, सबसे पहले क्या आया था, बिट, ठीक है। एन से क्या लिखेंगे, निबल। बड़े बी से क्या, बाइट। के से किलोबाइट, एम से मेगाबाइट, जी से gigabyte, megabyte, gigabyte, terabyte, tera T E R A terabyte, फिर पेंटाबाइट या फिर पेटाबाइट, इसका एक्साबाइट, एक्साबाइट, फिर जेटाबाइट, फिर योटाबाइट। याद हो जाएगा ऐसे ट्रिक से। देखो इस ट्रिक से सिर्फ याद ही नहीं होगा, अपने जो क्वेश्चंस आते हैं वो भी इस ट्रिक से सॉल्व होंगे। देखो मैं बताऊं अब इससे मेमोरी से क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं उनकी बात करें हम, तो इसको थोड़ा ऊपर कर रही हूँ मैं, लिख लिया होगा, अगर नहीं लिखा तो स्क्रीनशॉट ले लिया करो भाई साथ में, अगर लिखा नहीं जाता, बाकी का तो मैं धीरे धीरे करवाती हूँ। हाँ मान लीजिए आपके पास क्वेश्चन आ जाता है, क्या क्वेश्चन आता है कि भाई आपको एक मेगाबाइट में, एक मेगाबाइट में कितने, कितने बिट हैं, कितने बिट हैं, क्वेश्चन दे दिया। अब ये कैसे करोगे आप लोग? अब जैसे मान लीजिए इसमें ऑप्शन दे दिया आपको, ऑप्शन दे देता है ए ऑप्शन है, दिख नहीं रहा ना ये, ए ऑप्शन है आपका one zero two four into one zero two four into one zero two four. B option देता है आपको one zero two four into one zero two four. एक देता है आपको one zero two four into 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 one zero two four. और आपको एक डी ऑप्शन देता है one zero two four into one zero two four into one zero two four into one zero two four. ये क्वेश्चन दे दिया मान लीजिए आपको। अब आपको क्या पूछा कि भाई एक मेगाबाइट में कितने बिट हैं, तो इसको कैसे करेंगे हम? देखो अगर ये आपको ट्रिक याद है, बन ठन के बिक्के माँगता है पिज्जा, है ना, ये याद है तो देखो ये क्वेश्चन गलत नहीं होगा। कैसे? देखो मेगाबाइट, अपन ने मेगाबाइट का पूछा है तो मेगाबाइट कहाँ है आपका? ये रहा, मिल गया। अब यहां से काउंट करेंगे, एक, दो, तीन और चार। चार नंबर पे आ रहा है आपका बिट, है ना, तो चार नंबर पे आ रहा है तो वन जीरो टू फोर कितनी बार होना चाहिए आपका? चार बार होना चाहिए। तो ये कितनी बार है? तीन बार, ये तो नहीं होगा, दो बार भी नहीं होगा। ये कितना है? एक, दो, तीन, चार, पांच, ये भी नहीं होगा। इसमें कितने हैं? चार, तो आपका ऑप्शन डी हो जाता है। ठीक है, ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में, है ना। तो ये वाला क्वेश्चन तो बिल्कुल गलत नहीं होना चाहिए, क्योंकि कई बार क्वेश्चन दे देते हैं आपको कि इसमें कितने बिट हैं, इसमें कितने बाइट हैं, डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाता है उस टेबल से, इस टेबल से डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाएगा। तो ये टेबल भी आपकी इसके थ्रू सोल्व हो रही है। और अगर थोड़ा सा घुमा भी दे क्वेश्चन तो ऐसे आएगा, ये क्वेश्चन भी गलत नहीं होना चाहिए। ठीक है, इसके अलावा इसमें और क्वेश्चन कैसे, जैसे मान लीजिए मैं आपको एक क्वेश्चन देती हूँ आपका एक पेटाबाइट में, एक पेटाबाइट में कितने मे-, मेगाबाइट है, एक पेटाबाइट में कितने मेगाबाइट हैं ये आप बताएंगे। ठीक है, चलो इसके आगे अपन चलते हैं। ये देखो इससे क्वेश्चन यही बनते हैं, उसके अलावा कोई क्वेश्चन आए होंगे वो मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगी। ठीक है, अगर हम आगे बढ़े तो फिर अपने दिमाग में आता है भाई मेमोरी पढ़ा, उसके बाद में यूनिट पढ़ी, अब आता है कि भाई मेमोरी कितने प्रकार की होती है। ठीक है, मेमोरी कितने प्रकार की होती है, तो टाइप्स ऑफ मेमोरी या फिर मेमोरी के प्रकार। हाँ, तो ये चीज तो सबको पता होगी क्योंकि छोटी-छोटी क्लासों से अपन पढ़ते आ रहे हैं। तो ये मेमोरी के कितने प्रकार होते हैं? दो प्रकार होते हैं। अब वो दो प्रकार कौन से हैं आपके? दो प्रकार कौन से हैं? पहला प्राइमरी, दूसरा आता है आपका सेकेंडरी। ठीक है, primary memory और सेकेंडरी मेमोरी। अब primary memory क्या होती है और सेकेंडरी मेमोरी क्या होती है? अगर हम बात करें primary memory की, तो primary memory मतलब प्रथम, इसको हिंदी में बोले तो प्राथमिक मेमोरी भी लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं? प्राथमिक, और इसको सहायक या द्वितीय। ठीक है, अब बात करें हम primary memory की, तो या प्राथमिक मेमोरी, तो प्राथमिक मेमोरी को अपन ऐसे समझेंगे कि जो पहले से किसी चीज में स्टोर हो। मान लीजिए आपने एक स्मार्टफोन लिया, स्मार्टफोन ले लिया है ना। अब स्मार्टफोन लेने जाते हैं तो अपन क्या चेक करते हैं? स्टोरेज क्या है, इसकी रैम रोम चेक करते हैं अपन। क्या चेक करते हैं? रैम रोम चेक करते हैं कि भाई कितनी रैम है, कितना रोम है। जितनी ज्यादा रैम रोम मिलती है अपन को, उतना ही ज्यादा अमाउंट मांगते हैं अपन से, या फिर उसकी बैटरी देखते हैं, है ना। तो वो रैम रोम क्या है, वो आपकी हो जाती है primary memory, मतलब वो पहले से प्रोवाइड करवाई जा रही है आपको। ठीक है, अगर बात करें हम सेकेंडरी मेमोरी की, या फिर इसको अपन बोलते हैं ऑक्सिलरी, ऑक्सिलरी मेमोरी भी बोला जाता है। अगर हम बात करें सेकेंडरी मेमोरी या एक ऑक्सिलरी मेमोरी की, तो नाम से ही पता चल रहा है सहायक। मतलब अगर आप कोई फोन लेके आते हैं, उसके अंदर अगर आप कोई मेमोरी कार्ड इंसर्ट कर रहे हैं, या फिर ऊपर से कोई सीडी वगैरह, मतलब कोई लैपटॉप वगैरह लेके आ रहे हैं, उसमें सीडी वगैरह रखते हैं, या सीडी में अपन कोई चीज़ स्टोर रखते हैं, शादी वगैरह की सीडी बनवाते हैं आजकल, है ना, तो वो सब स्टोर करते हैं, तो वो किस में हो रहा है आपका, सेकेंडरी में हो रहा है, है ना। जो बाहर से या सहायता देकर प्रदान किया जाए वो आपका कौन सा होता है, सेकेंडरी मेमोरी। तो अगर हम बात करें इसमें, पहले ये लिख लीजिएगा, पहले से पहले से मौजूद होती है। एग्जाम्पल रैम, रोम, केस, ठीक है, ये आपकी हो गई primary memory. अगर हम बात करें सेकेंडरी मेमोरी की, बात करें सेकेंडरी मेमोरी की, तो आपकी सेकेंडरी मेमोरी कौन सी होती है? बाद में डाली जाने वाली, डाली जाने वाली। एग्जाम्पल, एग्जाम्पल पे आज के टाइम का ले लो आप memory card, memory card, CD, DVD या फिर पेन ड्राइव, ये सब आपके कौन से हो जाते हैं? सेकेंडरी हो जाते हैं। अब हम बात करें कि भाई जो ये मेमोरी मतलब सेकेंडरी है, इसको अगर हम अलग-अलग बांट सकते हैं, जैसे कि आपका ऑप्टिकल में, मैग्नेटिक में, इनमें अपन इसको बांट सकते हैं। बोले तो ये इतना इंपॉर्टेंट है नहीं, वैसे एडिशनल है कि जो आपका सेकेंडरी है इसको अपन तीन भागों में और बांट सकते हैं, ऑप्टिकल, मैग्नेटिक और अदर। तो आपकी जो सीडी, डीवीडी वगैरह है ना, सीडी, डीवीडी वगैरह है वो आपकी कहाँ आती हैं? ऑप्टिकल में। वीसीआर वगैरह है वो आपकी मैग्नेटिक में आ जाती है और अदर में आपकी पेन ड्राइव वगैरह वो सब चीज़ें अदर में आ जाती हैं। ठीक है, ये एडिशनल था, इतना इंपॉर्टेंट है नहीं। अब हम बात करें primary memory के बारे में। किसके बारे में? प्राइमरी, प्राथमिक मेमोरी। हिंदी में लिख लीजिएगा भाई, प्राथमिक मेमोरी। तो प्राथमिक मेमोरी में अपन ने सबसे पहले क्या देखा है? सबसे प-, पहले मैंने ये चीज बताई कि रैम और रोम है ना, तो अपन रैम को लेके चलें primary memory में। रैम, तो सबसे पहले अपने क्वेश्चन आता है दिमाग में, वो ये आता है कि भाई ये रैम है क्या, फुल फॉर्म क्या है रैम की। तो छोटी-छोटी क्लासों में पढ़ी है अपन ने, कमेंट करके बताना है रैम की फुल फॉर्म क्या है। क्या है आपकी? Random access memory. क्या होती है? Random access memory. अब रैम की खासियत बताते हैं क्या होता है। इसमें अपन कोई डाटा देते हैं, है ना, या फिर अपन कोई काम कर रहे हैं, तो वो तब तक उसमें स्टोर है जब तक अपन कर रहे हैं। जैसे कि आप मेरी क्लास देख रहे हो, है ना, तो क्लास देख रहे हो, यूट्यूब पे चल रही है, तो ये कहाँ चल रही है आपकी? रैम के अंदर चल रही है। ये सब कहाँ होती है? एक मदरबोर्ड होता है, मदरबोर्ड पे चिप लगी हुई होती है, ये रैम रोम वगैरह की, है ना, कंप्यूटर वगैरह किसी में भी देख लो, मदरबोर्ड में लगी रहती है। तो जो रैम है, आप जो देख रहे हो क्लास चल रही है, वो आपकी रैम में चल रही है। मान लीजिए आपका फ़ोन डिस्चार्ज हो गया, डिस्चार्ज हो गया, आपका फ़ोन बंद हो गया। अब बंद होने की वजह से क्या होगा, आप वापस ऑन करोगे फ़ोन तो पूरा का पूरा वही आएगा, हाँ ऐसे लग गया भाई, वन प्लस का, सैमसंग का जो भी है वो लोगो आ जाएगा। उसके बाद में आपकी स्क्रीन आ जाएगी, पासवर्ड वासवर्ड लगाने के बाद में वापस आपकी मेन स्क्रीन आ जाती है, विंडो आ जाती है, लैपटॉप कंप्यूटर जो भी है उसमें। उसके बाद में अपन को वापस जाना पड़ता है यूट्यूब पे, फिर वहाँ सर्च करोगे कंप्यूटर बाय Monika Ma'am, तब आपको मेरी क्लास वापस दिखाता है, है ना। इतना कुछ करने के बाद में दिखाता है, मतलब वो क्या हुआ, टेम्परेरी चीज थी। तो इसमें क्या होता है, टेम्परेरी डेटा होता है या फिर अस्थाई होता है। अस्थाई बोलते हैं ना हिंदी में, तो भी बोलते हैं, एक पर्टिकुलर वर्ड निकाल लेना इसका, कि मतलब जो ज्यादा देर तक रहे नहीं, जब तक अपन काम में ले रहे हैं तब तक सेव रहे। दूसरी चीज ये होता है आपका वोलेटाइल। वोलेटाइल का मतलब ये है कि लाइट गई, फोन स्विच ऑफ हुआ, आपकी डेटा गायब, मतलब आप जो काम कर रहे थे वो सारा का सारा आपका इरेज हो जाता है। ठीक है, अभी मैंने आपको एक चीज और बताई कि भाई अपन अभी जो काम कर रहे हैं वो आपका किस में हो रहा है, रैम में हो रहा है। ठीक है, तो इसको अपन मतलब अभी काम कर रहे हैं, प्रेजेंट में काम कर रहे हैं, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, प्रेजेंट मेमोरी भी बोलते हैं, या present time, present time memory भी बोलते हैं। ठीक है, ये आ जाती है आपकी रैम। ठीक है, अब बात करें हम रैम के टाइप्स की, किसकी, रैम के टाइप की। तो आपका जो रैम है इसको भी बांटा है, रैम को भी दो भागों में बांट दिया, एस रैम और डी रैम।
पहले अपन ने कंप्यूटर को बांटा, कंप्यूटर को बांटा, सॉरी मेमोरी को बांटा, मेमोरी को दो भागों में बांट दिया था, ठीक है, प्राइमरी और सेकेंडरी। प्राइमरी में अपन ने पढ़ा कि भाई जो रैम रोम जो प्रथम पहले से मतलब अपन को प्रोवाइड करवाई जाए वो क्या होती है, primary memory होती है। उसमें अपन ने पहले पढ़ा रैम। अब रैम है, इसको दो भागों में बांट दिया, एस रैम और डी रैम। एस रैम की फुल फॉर्म पूछ ले आपसे तो क्या होगी, स्टैटिक रैंडम एक्सेस मेमोरी। और डी रैम की पूछ ले तो क्या हो जाएगी आपकी, डायनामिक रैंडम एक्सेस मेमोरी। ठीक है, आपको दिख रहा है ना, ये थोड़ा कम दिख रहा होगा, इसको बड़ा कर देती हूँ फिर ज्यादा दिख जाएगा। अरे ज्यादा बड़ा हो गया, कहाँ भाग रहा है, I hope दिख रहा होगा। ये चार्ट बना लीजिए जो मैंने बनाया है, ये चार्ट बना लीजिएगा। मैं स्क्रीन के आगे आ रही हूँ क्या? अब नहीं आ रही, आप लिख लो। ठीक है, तो अपना स्टेटिक और एक्सेस मेमोरी हो गया। अब हम बात करें रोम की, किसकी, रोम की। तो रोम की बात करें तो सबसे पहले अपने दिमाग में क्या आता है, इसकी फुल फॉर्म। तो वो क्या हो जाएगी, read only memory, read only memory. अब इसकी खासियत क्या होती है कि भाई मान लीजिए आप कोई काम कर रहे हैं, अभी मैं आपकी क्लास ले रही हूँ, क्लास लेते लेते मान लीजिए मेरा फोन, ये कंप्यूटर बंद हो जाता है, है ना, तो क्या होता है, अभी क्लास का तो कैसे एक्सप्लेन करूँ मैं आपको। मान लीजिए आप कुछ काम कर रहे हैं, है ना, काम करते करते डेटा या फिर आपकी इलेक्ट्रिसिटी चली जाती है, वो काम आपका मान लीजिए रोम में जाके सेव हो गया, है ना। तो इसका मतलब ये है कि आप जब ऑन करेंगे कंप्यूटर को वापस तो आपको वो डेटा खुला हुआ मिलेगा, है ना, तो वो ऑटोमेटिक आपका या फिर वहां आपको सेव मिलेगा, इरेज नहीं होगा, वो वहां पे प्रेजेंट होगा आपके सिस्टम के अंदर, है ना। तो इसका मतलब है कि ये आपका टेम्परेरी नहीं है, ठीक है, परमानेंट है। क्या है, परमानेंट है। तो इसकी खासियत क्या है, ये आपकी परमानेंट मेमोरी है।
दूसरी चीज इसमें ये लिख सकते हो आपका कि ये नॉन वोलेटाइल है, मतलब एक ही है, शब्द अलग अलग है, ठीक है। सेम चीजें अपन ने उधर रैम में पढ़ी, फर्क क्या है? हाँ और ना का फर्क है, उसमें ऐसा नहीं होता और इसमें ओ कहाँ भाग गया। यही चीज अपन ने यहाँ पढ़ी, टेम्परेरी डाटा होता है, उसमें आपका परमानेंट डाटा है, इसमें वोलेटाइल है, उसमें नॉन वोलेटाइल है। हमने इसमें पढ़ा रैम के बारे में, एस रैम आपका D RAM, static random access memory और डायनामिक रैंडम एक्सेस मेमोरी। इसमें मैं थोड़ा सा और बता दूं आपको, जो आपका एस रैम है इसका क्या सीन है, इसको आप बार बार रिफ्रेश कर सकते हो, मतलब एक मिनट में ये हजार बार रिफ्रेश होता है, एक मिनट में S RAM sorry D RAM होता है, एक मिनट में हजार बार रिफ्रेश हो जाता है। दूसरी चीज इसकी खास चीज क्या है कि ये आपका परिवर्तन हो सकता है, इसमें चेंजमेंट हो सकते हैं आसानी से। एस रैम में क्या है, रिफ्रेश तो होता है लेकिन बहुत कम रिफ्रेश होता है, क्योंकि ये बहुत स्लो काम करता है, इसलिए ये रिफ्रेश नहीं होता, ठीक है। और इसमें परिवर्तन भी ना के बराबर होते हैं। ये दो खास बातें पूछता नहीं है ऐसे, थोड़ा जानकारी के लिए। आ गया अपना, हाँ ठीक है। तो अपन पढ़ रहे थे रोम, रोम के बारे में अपन ने दो चीजें पढ़ ली। अब इसके बाद सेम चीज आती है, उसमें अपन ने इसके टाइप पढ़े। अब पढ़ेंगे अपन किसके, रोम के टाइप पढ़ेंगे। तो रोम को कितने भागों में बांटा, रोम को कितने भागों में बांटा, टाइप ऑफ रोम हेडिंग डाल लीजिएगा, रोम के प्रकार। रोम को तीन भागों में बांटा, कौन कौन से, पी रोम आपका, पी रोम, ईपी रोम। ये क्वेश्चन आया हुआ है, मेरे याद है, मेरे एग्जाम में भी आया था ये क्वेश्चन। उसमें आया था कि पी रोम था, ईपी रोम था, ई ई पी रोम था, ट्रिपल ई पी रोम था। तो बताओ इनमें से कौन सा मेमोरी का टाइप है या फिर रोम का टाइप नहीं है, ऐसे था ई ई पी रोम। रोम को कितने भागों में बांट दिया, रोम को तीन भागों में बांट दिया, ठीक है। अब बात करें पी रोम की, तो ये क्या हो जाती है आपकी प्रोग्रामेबल, read only memory, ठीक है। इधर हो जाता है ईपी रोम हो जाता है erase programmable read only memory, erase programmable read only memory, वो सेम उधर वाला। ई ई पी रोम का मतलब हो जाता है इलेक्ट्रिकल, क्या इलेक्ट्रिकल। एक ई का हो जाता है इरेज, पी का प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी। अब पी रोम, ईपी रोम और ई ई पी रोम में बेस्ट कौन सा है या फिर आज के टाइम में अपन काम में ले रहे हैं वो कौन सा है, तो वो है आपका ई ई पी रोम। चलो बताती हूँ कैसे। प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी ऐसा था जिसके अंदर मान लीजिए आपने फोन लिया, फोन में फोटो क्लिक कर ली, अभी कोई फोटो पसंद नहीं आती अपन उसको हाथों हाथ डिलीट कर देते हैं, लेकिन ये फीचर इसके अंदर नहीं था। इसमें क्या होता था, अगर आपने कोई फोटो क्लिक की है तो वो सेव हो जाती थी। मान लीजिए उसमें म-, पाँच या छः जीबी की, या फिर मान लीजिए आप सोलह, सोलह जीबी की उसमें स्टोरेज है, तो आपका एक टाइम के बाद में स्टोरेज फुल हो जाती थी और आपके पास उसको इरेज करने का कोई ऑप्शन नहीं था। फिर थोड़ा इम्प्रूवमेंट किया गया, फिर क्या है आपका ईपी रोम। अब इसमें क्या होता है कि वो चिप लगा के ये यूवी रेज होती हैं आपकी, अल्ट्रावायलेट रेज होती हैं, ठीक है, सन आपको यूवी रेज देता है, है ना। तो जो आपकी यूवी रेज होती है उसमें उस चिप को थोड़ी देर किया जाता है या रखा जाता था, वहाँ से वो क्या होती थी, उस यूवी रेज के थ्रू वो डेटा क्लियर हो जाता था या फिर इरेज हो जाता था। मतलब इरेजेबल तो था लेकिन उसको ऐसे बाहर निकाल के उसको मतलब धूप में रखना, फिर वापस इंसर्ट करना, जस्ट लाइक किसी चीज़ को अपन खोल लेते हैं उसके बाद में, मतलब एक बार अपन बोलते हैं ना, एक बार फ़ोन भी टूट गया, फिर एक बार भी फ़ोन में कोई मिस्टेक आ गई और उसको खुलवा लिया तो फिर वो सेकंड हैंड हो जाता है, है ना। सेकंड हैंड तो अपन शॉप से बाहर आते ही हो जाता है, थर्ड हैंड हो जाता है वो, है ना। तो वो चीज़ नहीं रहती, मतलब वो जितना परफेक्ट रहता है खोलने के बाद में वो उतना परफेक्ट नहीं रहता, ठीक है। तो ये था ईपी रोम में। फिर थोड़ा और इम्प्रूवमेंट किया गया, फिर क्या लाए E E P ROM, electrical eraser programmable read only memory, ये आती है आपकी ई ई पी रोम, ठीक है। अब ई ई पी रोम में क्या होता है कि मतलब जो आज के टाइम में होता है, क्या होता है, जैसे कि इलेक्ट्रिसिटी के थ्रू, मतलब कोई चीज़ पसंद नहीं आई डिलीट, कोई चीज़ पसंद नहीं आई डिलीट, इलेक्ट्रिसिटी के थ्रू ही डिलीट कर दिया जाता है, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए अपना कंप्यूटर है, कंप्यूटर के अंदर अपन को कुछ डिलीट करना है, वो जाके कहाँ चला जाता है, रिसाइकल बिन में। अगर स्टोर करना है तो अपन स्टोर बैक कर लेते हैं, अगर नहीं करना है तो वहाँ से भी अपन इरेज, इरेज कर देते हैं या डिलीट कर देते हैं, सॉरी, है ना। तो ये था आपका ई ई पी रोम। तो अपन ने primary memory में पढ़ा क्या, रैम और रोम, रैम के टाइप पढ़े, रोम के टाइप पढ़े। अब आता है अपना सेकेंडरी मेमोरी, सेकेंडरी मेमोरी अपन कल की क्लास में करेंगे, क्योंकि आज क्लास लंबी खींच दी मैंने, क्योंकि पहले वो सर भी बातें करने लग गए, फिर थोड़ी मैंने सुना दी, है ना, तो वो सब हो गया। आगे का अपन अगली क्लास में कर लेते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, सिलेबस टाइम पे कंप्लीट करवा देंगे अगर आप लोगों ने अपना साथ दिया तो। और ऐसा ही चलता रहा तो भाई नहीं होगा, क्योंकि हमारी भी हिम्मत नहीं करती, मन ही नहीं करता। सही बताऊँ मेरा तो मन ही नहीं करता, मैं तो सर को बोलती हूँ सर लूँ या रहने दूँ, वो सर बोलते हैं कंटिन्यूटी खो जाएगी, आप बच्चों को प्रोवाइड करवाओ एक दो, मतलब जो ऐसे वेट करते हैं ना कि भाई हाँ हमें आज कंप्यूटर की क्लास आ रही है 4 बजे तो लेनी है, है ना, वो लोग हैं वो फिर उनका छूट जाता है। तो सर बोलते हैं उनकी कंटिन्यूटी खो जाएगी, अगर एक का भी भला होता है ना किसी इंसान के लिए तो वो कर देना चाहिए, वो बात है। बाकी का देखो है ना, सच्ची बता रही हूँ, मेरे को तो शुरू शुरू में जो शुरू की क्लासों में जो आपका रिस्पॉन्स था उसको देख के बहुत मोटिवेट होती थी मैं, और मेरे को मन करता था मतलब बहुत अच्छा देने का आपका। अब मेरा मन करता है सर को बोलती हूँ मैं, सर कंटेंट तो बहुत अच्छा तैयार किया था लेकिन कोई बच्चा मतलब ऐसे एक्टिव नहीं लगता, मेरे को मन नहीं करता। तो सर बोलते हैं आप अपनी तरफ से बेस्ट दो, बेस्ट तब देंगे ना जब आप रेस्पॉन्स दोगे। तो मुझे उम्मीद है अगली क्लास में मेरे को ऐसे डीमोटिवेट होके नहीं आना पड़े, डल होके नहीं आना पड़े। आप लोग मेरे को मतलब ऐसे अपने कमेंट से ही सपोर्ट कर दोगे भाई, कमेंट करके बता देना कहीं कमी है तो वो बता दीजिए। और देखो एक चीज़ पक्का बताना, मैं अगली क्लास में वैसे ही करूँगी कि भाई है ना आप लोगों को कंटेंट कैसे चाहिए, थ्योरिटिकल चाहिए या क्वेश्चन बैंक के थ्रू चाहिए, वो चीज़ पक्का बताना मुझे, है ना, उस हिसाब से ही क्लास अपन आगे की करते हैं, है ना। फालतू में टाइम वेस्ट करने का मतलब भी क्या आपका भी और मेरा भी, है ना। चलो इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद और ऐसे ही बने रहना हमारे साथ।